जैसे हम virtuallab के लिंक पे क्लिक करेंगे हमारे पास ये वाले विंडो ओपन होकर आ जाएगी। अब यहाँ पे सबसे पहले हमें फोकसिंग ऑफ टेलीस्कोप करना है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस टाइम ये फोकस नहीं है तो हमें क्लियरली कुछ नजर ही नहीं आ रहा। तो सबसे पहले हम इसको फोकस कर लेंगे। ये सेंटर पे रखते ही ये फोकस हो गया। ये जो हमारा सेटअप रखा हुआ है बिल्कुल ये लैब की तरह जैसे ऑफलाइन लैब में रखा होता है। ये हमारा कॉलीमीटर है, इसका फंक्शन होता है लाइट रेस को पैरेलल कर देना। ये प्रिंस टेबल है, यहाँ पे हम ग्रेटिंग को प्लेस करेंगे और ये हमारा टेलीस्कोप है। तो जब हम इसको फोकस कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट का ये जो टैब है ये हाईलाइट हो जाता है। हम इसको क्लिक करेंगे, इस पे क्लिक होते ही हमारे पास ये वाले वेरिएबल्स आ गए हैं। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी हमारे पास दो स्केल दे रखे हैं, वर्नियर स्केल ये वाला और वर्नियर 2 स्केल ये नीचे वाला। इन दोनों स्केल में आपस में जो डिफरेंस है वो 180 डिग्री का है। ये जो पूरा सिस्टम बना हुआ है सर्कुलर स्केल पे बना हुआ है। सर्कुलर स्केल में टोटल जो डिग्री होता है वो 360 डिग्री का होता है सर्कुलर स्केल। तो ये V1 scale और ये V2 scale दोनों आपस में 180 डिग्री के डिफरेंस पे है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये यहाँ पे 0 कॉन्साइड कर रहा है इधर, तो यहाँ पे ये 180 शो कर रहा है। तो हमें सबसे पहले इसमें भी वही least count फाइंड करनी होगी। ऊपर वाला जो स्केल है ये मेन स्केल है और ये हमारा 1 ईयर स्केल 0 से 30 वाला, ठीक है। जब हम स्केल को ऐसे मूव कराएंगे तो आप ये देख सकते हैं कि ऊपर वाला मेन स्केल मूव करता है और नीचे वाला 1 ईयर स्केल मूव नहीं करता। मेन स्केल में जैसे 0 से 10 के बीच में डिग्री का डिफरेंस तो 10 का आ ही रहा है, हमें ऑब्वियसली दिख रहा है। और जो टोटल डिवीजन है वो 20 है, तो ऑब्वियसली मेन स्केल में जो स्मॉल डिवीजन की वैल्यू है वो हो गई 10/20 डिग्री यानी 1/2 डिग्री यानी 0.5 डिग्री। और जो स्मॉल ये 1 ईयर स्केल में टोटल डिवीजन है वो 30 है। तो least count हो गई हमारी 0.5 डिवाइडेड बाई 30 यानी कि 1/60 डिग्री। और इसको हम मिनट में जब कन्वर्ट करेंगे तो 60 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास ये 1 मिनट आ जाएगा। तो इस सेटअप की जो हमारी least count है वो 1 मिनट है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे स्विच ऑन लाइट करते हैं। हम यहाँ पे लाइट को ऑन कर देंगे। ये लाइट ऑन करते हैं, यहाँ पे हमें लाइट नजर आ रही है। अब यहाँ पे ये व्हाइट लाइट शो कर रहा है, लेकिन हम जो लैब में यूज करते हैं वहाँ पे हम Sodium लाइट यानी येलो लाइट यूज करते हैं। तो हम यहाँ पे जो रीडिंग लेंगे वो येलो लाइट के लिए लेंगे सिर्फ। दूसरा ये दे रखा है स्लिट फोकस करना, तो स्लिट फोकस को हम यहाँ सेंटर पे रख देंगे। सेंटर पे सबसे ज़्यादा फोकस रहती है वो। और स्लिट विड्थ जो है वो हमें मिनिमम रखनी होती है। मिनिमम रखने पे क्या होगा कि ये जो लाइट हमें सेंटर पे नजर आ रही है वो बिल्कुल शार्प नजर आएगी, ये वाली। उसके बाद हम थर्ड नंबर पे एक ग्रेटिंग प्लेस करेंगे। ये प्लेस ग्रेटिंग लिखा हुआ आ रहा है।
अभी अगर हम टेलीस्कोप को मूव कराएं तो हमें diffraction पैटर्न कहीं कोई नजर नहीं आएगा, ये सिर्फ सेंटर पे ही हमें वो स्लिट नजर आ रही है और कहीं भी कोई हमें कोई पैटर्न नजर नहीं आ रहा diffraction का, सिर्फ सेंटर पे ही हमें वो नजर आ रही है। लेकिन जब हम ग्रेटिंग प्लेस कर देंगे तो यहाँ पे diffraction होने लग जाएगा और diffraction के बाद हमें यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर और सेकंड ऑर्डर इस तरह से नजर आएंगे। हमने यहाँ ग्रेटिंग प्लेस कर दिया और ये अभी हमें जो व्हाइट लाइन नजर आ रही है ये विदाउट diffraction, यानी ये सेंट्रल मैक्सिमा नजर आ रहा है जो ग्रेटिंग से पास होते हुए आ रहा है। हमने जो यहाँ पे virtuallab में ग्रेटिंग जो यूज करा है वो करा है 15,000 LPI का, यानी इस ग्रेटिंग में जो लाइंस हैं वो 15,000 लाइंस हैं 1 इंच की विड्थ में। तो ये याद रखना कि हमने जो ग्रेटिंग कैलकुलेशन में तुम्हें यूज करना होगा इसका, हम यहाँ पे जो ग्रेटिंग यूज कर रहे हैं virtuallab में वो 15,000 LPI का ग्रेटिंग यूज कर रहे हैं। अब हमें क्या करना है, टेलीस्कोप को स्लाइटली मूव कराना होगा धीरे धीरे। यहाँ से हम इसको लेफ्ट साइड में लेके जाएंगे पहले, धीरे धीरे इसको लेके जाना होता है। ये लेफ्ट साइड में या फर्स्ट ऑर्डर के लिए आपको diffraction नजर आ रहा होगा। यहाँ पे हमने ये व्हाइट लाइट है इसलिए आपको कलर्स नजर आ रहे हैं, जबकि लैब में जो हम यूज करते हैं वो सोडियम लाइट यूज करते हैं, तो हमें सिंगल येलो लाइट नजर आती है। तो हम यहाँ रीडिंग भी येलो लाइट की लेंगे सिर्फ। तो ये जो येलो कलर नजर आ रहा है इसको हम सेंटर पे रखेंगे, सेंट्रल क्रॉस वायर पे, और यहाँ पे हम रीडिंग नोट करेंगे। ये फर्स्ट ऑर्डर की रीडिंग है। फर्स्ट ऑर्डर हमें कैसे पता चला? सेंट्रल मैक्सिमा के तुरंत बाद जो कलर स्पेक्ट्रम ये जो नजर आया ये फर्स्ट ऑर्डर है। इसके बाद जब हम फर्दर दूसरी थोड़ा और आगे ले जाएंगे तब जो कलर स्पेक्ट्रम नजर आएगा वो सेकंड ऑर्डर होगा। तो अभी हम ये फर्स्ट ऑर्डर की रीडिंग नोट कर लेते हैं। यहाँ पे ये जैसे ये नजर आ रहा है वही मेन स्केल रीडिंग होती है जहाँ पे 1 ईयर का जीरो कौन साइड करता है। 1 ईयर का जीरो कहाँ पे कौन साइड कर रहा है? ये कर रहा है 339.5 पे। आप देख सकते हैं कि 350 यहाँ नजर आ रहा है, 340 इससे पीछे है, और फिर इससे पीछे ये क्या हो गया, ये 339 हो गया, और एक स्मॉल डिवीजन की वैल्यू 0.5 थी तो ये क्या हो गया 339.5। ये हमारी मेन स्केल रीडिंग हो गई वर्नियर 1 की, ठीक है। और वर्नियर स्केल रीडिंग कौन सी हो जाएगी, 0 से 30 के बीच में कोई ना कोई डिवीजन होगा जो नीचे वाले डिवीजन के साथ फुली कोइंसाइड करेगा। तो यहाँ पे ये जो 12th division है फुली कोइंसाइड कर रहा है, 10, 11, 12, ठीक है। पहले जैसे मेरे को ये 12th लग रही थी तो 12th और 1 अगर कभी ऐसा लगे कि दोनों रीडिंग्स कोइंसाइड कर रही हैं तो जो लीस्ट वैल्यू होती है हम उसको काउंट करते हैं। जैसे अगर 12 और 1 दोनों कोइंसाइड कर रही है, अगर ऐसा कभी महसूस होता है तो हम जो 1 है लीस्ट वैल्यू उसी को काउंट करेंगे।
तो ये हमारी 1 ईयर 1 की रीडिंग हो गई। सिमिलरली हम यहाँ पे जो 180 के डिफरेंस में हमारा जो दूसरा स्केल दे रखा है 1 ईयर 2, हम इसकी रीडिंग भी काउंट करेंगे। इसकी रीडिंग कितनी हो गई, वही 160 तो दिख ही रहा है, तो मेन स्केल रीडिंग हो गई इस 1 ईयर 2 के लिए 159.5। सिमिलरली हम फिर 1 ईयर स्केल की रीडिंग देखेंगे कौन सी फुली कॉन्साइड कर रही है। तो अगर इसमें भी अगर फर्स्ट डिवीजन फुली कॉन्साइड कर रही है तो यही 1 काउंट कर लेंगे हम। ठीक है, तो इस केस में क्या हो गया, 159.5 मेन स्केल रीडिंग और 1 ईयर स्केल रीडिंग 1। तो ये जो हमने रीडिंग ली है ये लेफ्ट साइड में ली है फर्स्ट ऑर्डर के लिए। सिमिलरली हम फिर टेलीस्कोप को थोड़ा और दूर लेके जाएंगे और सेकंड ऑर्डर के लिए रीडिंग नोट करेंगे। देखो अब ये सेकंड ऑर्डर भी नजर आ रहा है थोड़े से डिस्टेंस पर ही। ठीक है, सेकंड ऑर्डर में भी हम वही येलो लाइट पे रखेंगे। ये हम फिर यहाँ पे वही सिमिलरली रीडिंग्स इसी तरह से नोट करेंगे, 1 ईयर 1 की भी और 1 ईयर 2 की भी। ये हमारी लेफ्ट साइड में सेकंड ऑर्डर की रीडिंग कहलाएगी। ठीक है, जब लेफ्ट साइड की ये दोनों ऑर्डर की रीडिंग हो जाएगी उसके बाद हम टेलीस्कोप को फिर राइट में लेकर आएंगे और राइट साइड में भी हम सेम प्रोसेस अप्लाई करेंगे। पहले फर्स्ट ऑर्डर की रीडिंग नोट करेंगे और फिर सेकंड ऑर्डर की। हर बार हमें दोनों स्केल की रीडिंग नोट करनी होती है, यानी 1 ईयर 1 की भी और 1 ईयर 2 की भी। जब हम रीडिंग्स ले लेते हैं सारी तो फिर हमें ऑब्जर्वेशन टेबल देखनी होती है। ऑब्जर्वेशन टेबल पे हम वो रीडिंग्स नोट डाउन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ऑर्डर ऑफ स्पेक्ट्रम देखते हैं। जैसे हमारे फर्स्ट ऑर्डर है, उसके बाद हम ये रीडिंग्स नोट करेंगे 1 ईयर 1 की, ये CSR यानी मेन स्केल रीडिंग, फिर 1 ईयर स्केल रीडिंग और फिर टोटल। टोटल रीडिंग हम कैसे काउंट करेंगे? टोटल रीडिंग का फॉर्मूला होता है main scale reading plus 1 year scale reading into least count. तो हम ये 1 ईयर 1 की टोटल रीडिंग यहाँ पे कैलकुलेट करके रख लेंगे और टेलीस्कोप की पोजीशन लेफ्ट साइड में फर्स्ट ऑर्डर के लिए। सिमिलरली फिर हम ये जो फर्स्ट ऑर्डर के लिए जो राइट साइड में हमारी रीडिंग आई थी टोटल रीडिंग, उसको कैलकुलेट करेंगे, वही main scale reading plus 1 year scale reading to least count से। तो हमारे पास ये फर्स्ट ऑर्डर की रीडिंग आ जाएगी 1 ईयर 1 की टोटल रीडिंग लेफ्ट साइड में भी और राइट साइड में भी। उसके बाद सिमिलरली हम 1 ईयर 2 की रीडिंग इसी तरह से नोट करेंगे, main scale reading plus 1 year scale reading into least count करके यहाँ टोटल रीडिंग। यहाँ पे जो ये CSR दे रखा है जो टेबल पे, ये मेन स्केल रीडिंग को ही कह रहे हैं हम। तो इस तरह से हम टोटल रीडिंग 1 ईयर 1 और 1 ईयर 2 की काउंट कर लेंगे, लेफ्ट साइड में भी राइट साइड में भी। अब हम जो 1 ईयर 1 की जो लेफ्ट साइड की टोटल रीडिंग आई है उसको जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे 1 ईयर 1 की राइट साइड की टोटल रीडिंग से, तो हमारे पास ये 2 थीटा आ जाएगा।
और ये 2 थीटा जो आएगा वो लगभग इक्वल होना चाहिए वर्नियर 2 की लेफ्ट साइड की टोटल रीडिंग माइनस वर्नियर 2 की राइट साइड की टोटल रीडिंग के। तो इन दोनों का हम मीन ले लेंगे, वो हमारे पास 2 थीटा हो गया, उसको जब हम डिवाइड करेंगे 2 से तो हमारे पास मीन थीटा आ जाएगा डिग्री में फर्स्ट ऑर्डर के लिए। तो ये हम यहाँ पे नोट डाउन कर लेंगे। उसके बाद हम सिमिलरली फिर हम सेकंड ऑर्डर के लिए भी सेम प्रोसेस अप्लाई करेंगे और सेकंड ऑर्डर के लिए भी इसी तरह से हम मीन थीटा काउंट कर लेंगे डिग्री में। कैलकुलेशन के लिए हमारे पास फॉर्मूला है लैम्डा, ये जो दे रखा है a plus b sine theta is equal to n lambda. यहाँ पे diffraction हो रहा है तो ऑब्वियसली हम ब्रैग्स इक्वेशन यूज करेंगे, तो a plus b sine theta is equal to n lambda हम यूज कर रहे हैं। तो wavelength फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, lambda is equal to a plus b sine theta over n। तो यानी wavelength फाइंड करने के लिए हमें सबसे पहले क्या चाहिए, a plus b। A plus b क्या है, grating element है। grating element क्या है, एक सिंगल लाइन कहलाती है जो ग्रेटिंग में प्लेस की गई होती है। अब मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि हमारे पास जो ग्रेटिंग है वो 15,000 लाइंस पर इंच का ग्रेटिंग है, तो यानी कि 15,000 लाइंस है एक इंच की विड्थ में। तो एक सिंगल लाइन की विड्थ कितनी हो गई, 1/15,000 इंच। और इंच को हम सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लेंगे 2.54 से मल्टीप्लाई करके, तो हमारे पास एक सिंगल लाइन की विड्थ आ गई जो कि हो गई 2.54 डिवाइडेड बाय 15,000। तो ये हमारी सेंटीमीटर में आई है रीडिंग, और यही हमारा grating element है जिसको हम a plus b कहते हैं। थीटा हमने साइन थीटा जो है हम ऑब्जर्वेशन टेबल से हमने थीटा फाइंड कर लिया, तो वहां से हम साइन थीटा फाइंड कर लेंगे। जब थीटा हम फर्स्ट ऑर्डर के लिए रखेंगे तो यहाँ एन की वैल्यू 1 पुट करेंगे, जब हम थीटा सेकंड ऑर्डर के लिए रखेंगे तो हम एन की वैल्यू 2 पुट करेंगे। इस तरह से हमारे पास लैम्डा आ जाएगा फर्स्ट ऑर्डर के लिए और सेकंड ऑर्डर के लिए, जो कि नियरली इक्वल होना चाहिए। तो रिजल्ट में फिर हम उनका मीन लिखेंगे और वही हमारा फाइनल आंसर होगा। उसको फिर हम स्टैंडर्ड रिजल्ट से कंपेयर करके देखेंगे और वहां से परसेंटेज एरर निकालेंगे। अगर परसेंटेज एरर हमारा लेस देन 10% आता है तो यानी हमारा एक्सपेरिमेंट जो है वो सक्सेसफुल है। Thank you.